Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS app development के अंदर वो है किस तरीके से हमने UIPickerView Class की हेल्प के साथ जो है एक सिलेक्शन करवानी है मल्टीपल चॉइसेस में से। कहने का मतलब एक Spinning Wheel जो है वो हमने क्रिएट करना है। तो चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है सिमुलेटर के अंदर। पहले मैं इसकी आपको वर्किंग बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी और सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपने iOS devices के लिए Xcode के अंदर जो है वो Swift की हेल्प के साथ डेवलप कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने एग्जांपल के अंदर यहाँ पे एक छोटी सी जो सपोज आपने यहाँ पे आईफोन सेलेक्ट करवाना है अपनी एप्लीकेशन के अंदर या मोबाइल की जो सिलेक्शन है वो करवानी है यूज़र से, तो मैं जैसे ही टेक्स्ट फील्ड के ऊपर क्लिक करूँगा तो आप देख पा रहे हैं नॉर्मल कीबोर्ड की जगह पे मैंने जो इनपुट व्यू है वो रिप्लेस कर दिया है UIPickerView के साथ, और इसमें से हम जो है सिलेक्शन कर सकते हैं। तो ये उसी तरीके से है जैसे हम एच टी एम एल के अंदर वेबसाइट के अंदर ड्रॉप डाउन जो है वो यूज़ करते थे, या कह सकते हो एक तरह की जो लिस्ट है वो है, इसमें से हम कोई भी एक सिलेक्शन जो है वो कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे आईफोन 7 प्लस को सिलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही डन बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं जो मेरी सिलेक्शन है वो डायरेक्टली यहाँ पे जो है टेक्स्ट बॉक्स के अंदर जो है वो आ चुकी है। तो इस तरीके की एग्जांपल है आज की। और अगर मैं आपको थोड़ा सा थ्योरेटिकल व्यू बताऊं तो UIPickerView एक क्लास भी कह सकते हो या फिर एक ui element कह सकते हो, जिसकी हेल्प के साथ जो है आप सिलेक्शन करवा सकते हो मल्टीपल चॉइसेस में से। और ये उसी तरीके से काम करता है जैसे वेबसाइट वेब पेजेस के अंदर ड्रॉप डाउन जो है वो यूज़ होता है। तो इस की हेल्प के साथ जो है UIPickerView की हेल्प के साथ जो है एक Spinning Wheel जो है वो आप क्रिएट कर सकते हैं। तो बाकी जो एलिमेंट्स हैं यहाँ पे मैंने इस एग्जांपल के अंदर यूज़ किए हैं, वो जैसे जैसे एग्जांपल को मैं डेवलप करूँगा वैसे वैसे मैं आपको साथ साथ बताता जाऊंगा। तो फ्रेंड्स स्टूडेंट चलिए यहाँ पे अब हम प्रैक्टिकली देखते हैं किस तरीके से इस, इस एग्जांपल को हमने डेवलप करना है। तो यहाँ पे मैं पूरे प्रोजेक्ट को स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ शुरुआत से शुरू करेंगे, यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे प्रोजेक्ट। तो फ्रेंड्स Students, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे इजी और बढ़िया मेथड्स जो हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और साथ में अगर आपको कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप अपनी प्रॉब्लम को हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, हम कोशिश करेंगे उसका जो सोल्यूशन है वो आप तक जल्द से जल्द पहुंचा पाएँ। चलिए सिंगल व्यू ऐप सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, अब आपने यहाँ पे प्रोडक्ट नेम के अंदर कोई भी एग्जाम्पल जो आप डेवलप करने जा रहे हैं उसका जो नेम है वो यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ text field with UI picker view. तो चलिए बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे आज की एग्जांपल के लिए वो है स्विफ्ट। अब मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक फोल्डर क्रिएट करना है ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस फोल्डर के अंदर सेव हो पाए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सेम वही नेम जो मैंने प्रोडक्ट का नेम लिखा था, इसको क्रिएट कर देते हैं। अब हमने इसको क्रिएट कर देना है आ, सारे प्रोजेक्ट को इस फोल्डर के अंदर। तो फ्रेंड्स स्टूडेंट, अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं तो आप देख पाएंगे बिल्ड सेटिंग के अंदर जो मैंने स्विफ्ट का वर्जन यूज़ किया है वो है swift 5 और जो मैंने Xcode का वर्जन यूज़ किया है वो है 10.2.1 और जो लैपटॉप है मेरे पास वो है मैकबुक एयर। तो चलिए यहाँ पे सबसे पहले आपने जो एग्जाम्पल के अंदर जो मोबाइल है वो आपने डिस्प्ले करवाना है, तो उसके लिए यहाँ पे असेस्ट फोल्डर के अंदर ऐप आइकॉन के नीचे मैं एक PNG जो एक इमेज है वो मैंने डाउनलोड की हुई है इंटरनेट से, वो मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ और ताकि हम इसको जो है स्टोरी बोर्ड के ऊपर डायरेक्टली यूज़ कर पाएँ। तो अब हम मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर चलते हैं। तो सबसे पहला स्टेप जो है वो यहाँ पे हमने इमेज को डिस्प्ले करवाना है, तो उसके लिए लाइब्रेरी ऑब्जेक्ट्स के अंदर जो इमेज व्यू हमारा UI element है इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब हमने यहाँ पे जो है इसको इमेज को जो है एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के थ्रू सेट करना है, जो इमेज हमने यहाँ पे असेस्ट फोल्डर के अंदर जो है क्रिएट की थी। अब हम जो कंटेंट मोड है इसका वो हम स्केल टू फिल करेंगे। आप चाहें तो इसको जो है थोड़ा सा इसकी जो हाइट है वो इंक्रीज कर सकते हैं। अब मैं इसको सिलेक्ट करूंगा और इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं, लेआउट कंस्ट्रेंट्स हैं वो हमने सेट करने हैं। तो तीन साइडों पे हम जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करेंगे और ऐड करेंगे एज ए कंस्ट्रेंट। तो चलिए हमारे जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो ऐड हो चुके हैं। अब हमने लाइब्रेरी ऑब्जेक्ट के थ्रू ही एक लेबल जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करना है ताकि यूज़र को जो हम इंफॉर्मेशन चाहते हैं उसके रिगार्डिंग जो मैसेज है वो इस लेबल के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवा पाएँ। <clears throat> इसको मैं सेंटर में अलाइन कर देता हूँ और इसका जो फॉन्ट है वो इंक्रीज आप कर सकते हैं। बाकी आप कस्टमाइजेशन जो लेबल की है वो अपने अकॉर्डिंगली जो है वो कर सकते हैं। मैं डबल क्लिक करके इसको एडिट कर देता हूँ, सिलेक्ट your iPhone model. तो चलिए यहाँ पे मैंने जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे आ, लेबल के अंदर एंटर कर दी। अब हम यहाँ पे जो इसके भी कंस्ट्रेंट्स जो है वो तीन साइडों पे जो है वो सेट करेंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ एज ए कंस्ट्रेंट। अब हमने यहाँ पे जो एक टेक्स्ट फील्ड है वो यूज़ करना है ताकि उसके साथ हम UIPickerView को जो है वो अटैच कर पाएँ। तो मैं इसको जो है इसकी विड्थ जो है वो इंक्रीज़ कर देता हूँ। अब आप चाहें तो इसकी जो अलाइनमेंट है वो सेंटर में कर सकते हैं और इसका जो फॉन्ट है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसकी भी जो जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो तीन साइडों पे जो है हम सेट कर देते हैं और इसको एज ए कंस्ट्रेंट जो है वो ऐड कर देते हैं। तो चलिए अब हमने टेक्स्ट फील्ड का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। तो उसके लिए इस दो सर्कल जो ज्वाइन किए हुए हैं, असिस्टेंट एडिटर इसको बोलते हैं, इसके अंदर चलते हैं और बाकी विंडोज़ को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि देखने में कोई परेशानी ना हो आपको। व्यू कंट्रोलर के अंदर जो है यहाँ पे आपने जो इस टेक्स्ट फील्ड का जो है वो आईबी आउटलेट क्रिएट करना है, तो उसके लिए कंट्रोल की को प्रेस करते हुए माउस की हेल्प के साथ इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे व्यू कंट्रोलर के अंदर। और इसका जो नेम है वो यहाँ पे मैं रख देता हूँ फ़ोन टेक्स्ट फील्ड, ताकि बाद में आपको जब रिकॉग्नाइज करने में इसको आसानी होगी। तो मैं अब मैं नॉर्मल एडिटर के अंदर, स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलता हूँ। अब व्यू कंट्रोलर के अंदर चलते हैं और अब हमने यहाँ पे जो है कोडिंग वाला पार्ट जो है वो अपना करना है। तो सबसे पहले जो मल्टीपल चॉइसेस आपने डिस्प्ले करवानी है UIPickerView के अंदर, तो उसको एज ए एरे के अंदर हम जो है स्टोर करवाएंगे उसके एलिमेंट्स। तो यहाँ पे मैं एक एरे ले लेता हूँ फ़ोन लिस्ट, और यहाँ पे जो है स्टैटिक एरे है जो वो मैं डायरेक्टली यहाँ पे जो है वैल्यू जो है वो एंटर करूँगा। डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स जो हैं वो आईफोन के आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ iPhone four S, iPhone five S, iPhone six S. तो चलिए यहाँ पे iPhone seven plus, iPhone eight और यहाँ पे iPhone ten R, iPhone eleven, iPhone eleven pro. तो चलिए इतने जो मॉडल्स हैं वो मैंने एंटर कर दिए हैं। अब हमने क्योंकि UIPickerView को यूज़ करना है तो उसके लिए यहाँ पे उसका जो ऑब्जेक्ट है वो क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आईफोन पिकर, एक जो ऑब्जेक्ट है वो क्रिएट करते हैं। किस क्लास को बिलोंग करेगा, UIPickerView Class को बिलोंग करेगा। तो इसको मैं जो है वो यहाँ पे एज ए ब्लैंक ऑब्जेक्ट जो है वो डिक्लेयर करता हूँ। अब हमने क्योंकि यहाँ पे देख लेते हैं, अगर मेरी व्यूएबल है यहाँ पे ऐप जो है वो व्यूएबल है तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको, देख लेते हैं एक बार। आ, जो ऐप का नेम था वो था यहाँ पे पिकर। तो चलिए इसको मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। अगर आपने यहाँ पे जो डन बटन है ये वाला आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो डन बटन है ये बेसिकली एक टूल बार की हेल्प के साथ जो है वो डिस्प्ले किया गया है। तो उसके लिए अब हम यहाँ पे एक और ऑब्जेक्ट लेंगे जिसको हम कहेंगे, जिसका नेम जो हम रखेंगे टूल बार, और इसको आ, किस क्लास के साथ बिलोंग करवाएंगे, यूआई टूल बार। तो चलिए अब हमने जो नेक्स्ट स्टेप करना है वो करना है आ, अब हमने यहाँ पे जो है जो एक्सटेंशन के थ्रू जो UIPickerView है उसके जो protocols हैं वो मेंशन करने हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक्सटेंशन व्यू कंट्रोलर और यहाँ पे UIPickerView data source और UIPickerView delegate. तो चलिए, आपको पता ही है जब भी आपने protocols को यूज़ करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए आपको उसके जो इम्पोर्टेंट जो सबसे कंपलसरी मेथड्स हैं उनको कोड करना ही पड़ेगा। तो उसके लिए यहाँ पे जैसे ही हम फिक्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख पा रहे हैं जो कंपलसरी मेथड्स हैं उनके जो स्केलेटन है वो यहाँ पे आ चुका है। उनकी जो कोडिंग है हम बाद में करेंगे, पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे UIPickerView का जो डेलीगेट और डेटा सोर्स है वो हमने किस तरीके से सेट करना है। चलिए उसके लिए हम यहाँ पे व्यू did load के अंदर चलते हैं और यहाँ पे अब हम सेट करेंगे आईफोन पिकर डॉट यहाँ पे डेलीगेट और इसको करेंगे सेल्फ, और इसी तरीके से iPhone picker view dot data source इसको भी करेंगे सेल्फ। तो चलिए ये हमारे जो डेलीगेट और डेटा सोर्स जो है UIPickerView के साथ सेट हो चुके हैं। अब हमने जो है आ, अपना जो टेक्स्ट फील्ड है उसके साथ जो है अपना आईफोन पिकर जो UIPickerView Class को बिलोंग करता है उसको सेट करना है। इनपुट व्यू बेसिकली होता क्या है, जब भी आप कीबोर्ड की जगह पे नॉर्मल स्टैंडर्ड कीबोर्ड की जगह पे कोई और कस्टम व्यू डिस्प्ले करवाना चाहते हैं एडिटिंग टाइम पे, तो आप जो है उसका इनपुट व्यू जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ phone text field dot input view और इसको सेट करेंगे as a iPhone picker view picker. तो चलिए अब हमने टूल बार को जो है उसका जो साइज़ है वो हमने यहाँ पे डायरेक्टली साइज़ टू फिट कर देना है ताकि वो स्क्रीन को जो है वो ऑक्यूपाई कर पाए। क्योंकि हम टूल बार के ऊपर जो है एक डन बटन को डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो उसके लिए एक यहाँ पे ऑब्जेक्ट और क्रिएट करेंगे डन बी टी एन, और ये किस टाइप का होगा, यू आई बार बटन टाइप का होगा। और यहाँ पे इसका जो बार बटन का जो सिस्टम आइटम है वो होगी डन, और जो टारगेट होगा वो होगा सेल्फ, और जो एक्शन है वो हम एक सिलेक्टर मेथड यूज़ करेंगे। आप जो भी सिलेक्टर मेथड का नेम यहाँ पे प्रोवाइड करें सेम जो नेम का जो मेथड है वो आपने आ, जो है इम्प्लीमेंट करना है। तो चलिए इसको मैंने यहाँ पे सिलेक्टर मेथड जो लिया है वो लिया है डन बटन प्रेस्ड। इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसको यहाँ पे क्रिएट करना है हमने। तो उसके लिए यहाँ पे क्योंकि सिलेक्टर मेथड है इसलिए OBJC हमने यूज़ करना है और यहाँ पे फन फंक यूज़ करेंगे और साथ में इस जो फंक्शन का नेम है वो लिखेंगे। और अब हमने इसको कोड करना है, तो चलिए कोड बाद में करेंगे, पहले जो डन बटन हमने यहाँ पे क्रिएट किया है इसको टूल टूल बार के साथ एज ए आइटम जो है वो सेट कर पाएँ। तो यहाँ पे लिखेंगे टूल बार डॉट आइटम्स और इसको एज ए एरे जो है बटन्स की जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो देंगे, क्योंकि एक ही बटन हमने यूज़ करना है, इसलिए मैं एरे के थ्रू जो है इसके अंदर डन बटन ही प्रोवाइड करूँगा। अब हमने क्योंकि हम जो है टेक्स्ट फील्ड की एडिटिंग टाइम पे जो है पिकर व्यू के साथ टूल बार को भी डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए फ़ोन टेक्स्ट फील्ड के साथ हमें एज ए इनपुट एसेसरी जो है इस टूल बार को अटैच करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे टूल बार को अटैच कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स थोड़े यहाँ पे जो है हमने काफ़ी सारी कोडिंग कर दी है। अब हम जो कोड लिखेंगे वो लिखेंगे डन बटन प्रेस के अंदर कि जब भी यूज़र डन बटन के ऊपर क्लिक करे तो तब क्या हो, तब हमने यहाँ पे लेट हमने यहाँ पे करना है सिलेक्टेड फ़ोन कौन। कहने का मतलब जब यूज़र यहाँ पे कोई फ़ोन को सिलेक्ट करेगा और डन पे क्लिक करेगा, हम देखेंगे कि कौन सी लिस्ट में से कौन सा जो चॉइस है वो यूज़र ने सिलेक्ट की है। तो यहाँ पे उसको किस तरीके से हमने फाइंड आउट करना है, हम सबसे पहले ये फ़ोन टेक्स्ट फील्ड को लिखेंगे, सॉरी यहाँ पे आ, लिखेंगे जो हमारे पास एरे है वो उसका कौन सा एलिमेंट है वो हम इस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। फ़ोन लिस्ट और डेटा कहाँ से आएगा, डेटा डिपेंड करेगा जो भी रो हम सिलेक्ट करेंगे आईफोन पिकर व्यू के थ्रू। तो यहाँ पे लिखेंगे सिलेक्टेड रो। कंपोनेंट आपको पता ही है, जब एक रो हो एक कॉलम हो तो उसको हम कंपोनेंट ज़ीरो बोलते हैं। जब हमारे पास दो कॉलम हो यहाँ पे, आ, बाद में किसी और वीडियो के अंदर हम मैं आपको बताऊंगा कैसे आप दो कॉलम जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, दो डिफरेंट डिफरेंट सिलेक्शन जो है वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो उस टाइम पे कंपोनेंट जो है वो इंक्रीज होता जाएगा। तो यहाँ पे अभी के लिए हम कंपोनेंट लेंगे ज़ीरो और टेक्स्ट फील्ड का जो टेक्स्ट है वो सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, वो सिलेक्टेड फ़ोन के थ्रू आएगा। और अब हमने जो एडिटिंग है इसकी एंड एडिटिंग करनी है जब भी यूज़र डन बटन के ऊपर प्रेस करे। चलिए डन बटन की भी जो कोडिंग है वो हो चुकी है। अब हमने जो यहाँ पे हमने जो protocols के कंफर्मिंग मेथड्स हैं वो हमने यहाँ पे कोड करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे है नंबर ऑफ कंपोनेंट्स कितने होने चाहिए, कहने का मतलब कितने नंबर ऑफ कॉलम जो है सिलेक्शन के होने चाहिए। तो एक ही है, इसीलिए हम यहाँ पे रिटर्न करेंगे वन। अब हमारे पास यहाँ पे है कि नंबर ऑफ रोज़ कितनी होनी चाहिए पर्टिकुलर सिलेक्शन के अंदर, तो वो डिपेंड करेगा इसकी जो टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज़ हैं उसके ऊपर। तो काउंट यहाँ पे यूज़ करेंगे, यहाँ पे रिटर्न करेंगे phone list, sorry phone list और डॉट काउंट। तो चलिए इसके थ्रू हमारे पास काउंटिंग आएगी। अब हमने क्योंकि रोज़ के अंदर जो चॉइसेस के अंदर डेटा डिस्प्ले करवाना है तो उसके लिए यहाँ पे कोड करेंगे। यहाँ पे इस तरीके से आपने लिखना है टाइटल फॉर, और जैसे ही मेथड आपके पास निकल के आएगा title for row parameterize method picker view, तो इसके अंदर हमने कोड लिखना है। कोड काफ़ी इजी है, हम यहाँ पे रिटर्न करेंगे हर एक रो के लिए डेटा कहाँ से आता जाएगा, फ़ोन लिस्ट में से आता जाएगा, कौन सा एलिमेंट वो रो के ऊपर डिपेंड करेगा, जितना भी रो का नंबर होगा उसी के अकॉर्डिंगली जो है एलिमेंट निकल के आएगा एरे में से। तो फ्रेंड्स सुनो, यहाँ पे हमने कोडिंग जो है वो कर दी है प्रॉपरली। आप चाहें तो एक बार मैं आपको यहाँ पे स्टिल कर देता हूँ, यहाँ पे वीडियो को पॉज कीजिए और उसके बाद में यहाँ पे वीडियो को जो है वो पॉज कीजिए ताकि आप जो कोडिंग है वो नोट डाउन कर सकें। तो चलिए तीनों मैंने यहाँ पे व्यू आपको दिखा दिए, आप इनको पॉज करके जो है कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। फ्रेंड्स स्टूडेंट, अब हमारा कोड बिल्कुल रेडी है। तो चलिए इसको एक बार सिमुलेटर के अंदर रन करके देखते हैं क्या ये प्रॉपरली वर्क कर पाता है। तो यहाँ पे ऐप जो है वो मेरी बिल्ड हो चुकी है। अब देखते हैं क्या ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस यहाँ पे प्रॉपरली निकल के आता है। तो यहाँ पे जो डेटा है, जो जी यू आई है वो तो प्रॉपरली डिस्प्ले हो चुका है। और जैसे ही मैं टेक्स्ट फील्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ, आप देख पा रहे हैं जो नॉर्मल कीबोर्ड की जगह पे मेरे पास यहाँ पे जो कस्टम पिकर व्यू है वो उसकी जो मल्टीपल चॉइस जो है वो निकल के आई है। इसमें से हम कोई भी एक सिलेक्शन कर सकते हैं और जैसे ही डन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे आप देख पा रहे हैं आईफोन सिक्स एस मैंने सेलेक्ट किया था और वही जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है। तो इस तरीके से आप जो है लिमिटेड जो नंबर ऑफ चॉइसेस आप अगर यूज़र को डिस्प्ले करवाना चाहते हैं सेलेक्ट करवाने के लिए, तो आप जो है वो UIPickerView को जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स Students, अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है कि किस तरीके से पिकर व्यू को जो है आपने यूज़ करना है टेक्स्ट फील्ड के साथ, और कैसे टूल बार को यूज़ करना है, और कैसे इनपुट व्यू एक्सेसरी यूज़ होती है, कैसे इनपुट व्यू यूज़ होता है। तो अगर मैं आपको यहाँ पे थ्योरेटिकली बता दूं तो पहले भी मैंने आपको बताया था जो टूल बार है वो बेसिकली अगर आप कंट्रोल्स को जो है वो इंटरफेस के एज के साथ जो है वो डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो यूआई टूल बार को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप टेक्स्ट फील्ड को एज ए टेक्स्ट फील्ड के साथ जो है टूल बार को अटैच करना चाहते हैं तो इनपुट एक्सेसरी व्यू को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप पिकर व्यू को अटैच करना चाहते हैं टेक्स्ट फील्ड के साथ तो इनपुट व्यू को यूज़ कर सकते हैं। आपको UIPickerView के साथ जो इंपॉर्टेंट मेथड्स हैं, number of components, number of rows और यहाँ पे टाइटल फॉर रो, ये वाले जो मेथड्स हैं आपको कोड करने पड़ेंगे। तो friends students, thanks for watching our videos. इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Okay, bye bye friends.